कोरोना महामारी के कहर ने लोगों की जीवन की रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया है। लॉकडाउन से आज के समय में हर कोई प्रभावित है, चाहे वो व्यापारी हो या फिर दिहाड़ी मजदूर। ऐसा ही नजारा धौलपुर में देखने को मिल रहा है। सब्जियों का ठेले पर खड़े यह जादूगर आरजे सम्राट है। यह कोई जादूगर नहीं दिखा रहे हैं, बल्कि लॉकडाउन में बच्चों को पालने के लिए सब्जी बेच रहे हैं। इस दौरान उनकी हंसी, हाथ की सफाई और जादूगरी भी गायब हो गई। कई राज्यों में बड़े बड़े शो कर चुके आरजे सम्राट ने अपने पंद्रह कर्मचारियों को जेब से पैसा देकर घर भेज दिया, लेकिन खुद के परिवार का पेट भरने के लिए सब्जी बेचनी शुरू कर दी। उनका कहना है कि परिवार चलाने के लिए ये एकमात्र रास्ता ही बचा है। मन में विचार आया और काम करना शुरू कर दिया।